2019 में लोकसभा इलेक्शन से ठीक पहले एक मूवी आती है, Vicky Kaushal, yami gautam, Paresh Rawal starrer Uri the surgical strike. Vicky Kaushal की तो करियर बना दी उस मूवी ने, लेकिन उस मूवी के पीछे जो ब्रेन्स थे वो थे lyricist, director, writer aditya dhar के, जिन्होंने मूवी के स्टोरी लाइन को और फाइट सीक्वेंसेस को एकदम टाइट रखा और नेशनलिज्म का सही तड़का मार के उसे एक वेल मेड स्लिक ब्लॉकबस्टर बना दिया। 360 करोड़ कमाई Uri द सर्जिकल स्ट्राइक ने ऑन द बॉक्स ऑफिस। मैंने बॉक्स ऑफिस पर ही सर्जिकल स्ट्राइक कर दिया। और उस समय पर भी बहुत सारे सवाल उठे थे कि क्या यह मूवी सिनेमा है या इसमें सरकारी प्रोपेगेंडा है। कट टू 2024, ठीक 5 साल बाद एक और मूवी आती है इलेक्शन से ठीक पहले, article 370। इसमें भी yami gautam है और इस बार aditya dhar मूवी के डायरेक्टर नहीं है, मूवी के प्रोड्यूसर बन गए हैं। साथ साथ वो yami gautam के हस्बैंड भी बन गए हैं। मोदी सरकार के शायद सबसे अहम फैसले पर बनी article 370 ट्रैक करती है उन डेवलपमेंट्स को जिसके बाद article 370 को एब्रोगेट किया गया। मूवी को देख के, ट्रीटमेंट को देख के लगता है कि इस बार बात 370 पार, आई मीन 370 करोड़ पार ऑन द बॉक्स ऑफिस। लेकिन सवाल फिर से उठ रहे हैं कि मूवी कितनी प्रोपेगेंडा है, कितनी सिनेमा है, कितनी फैक्चुअल है, कितना Fiction है। क्या आपको article 370 देखनी चाहिए? सबसे पहले ये आंसर कर देते हैं। देखिए, Deshbhakt पर हम सरकारी काम नहीं करते हैं। आपको क्या पहनना चाहिए, खाना चाहिए, देखना चाहिए, ये हम डिक्टेट नहीं करेंगे। लेकिन बेहिचक ये बात कह सकते हैं कि 2024 की one of the most successful movies prove हो सकती है article 370। गजब का एक्शन, गजब का storyline, गजब का टेंशन और पॉलिटिकल ड्रामा है इस मूवी में, सब मिलेगा आपको article 370 में। लेकिन बस इसको इतिहास का पार्ट या रियल डॉक्यूमेंट्री समझकर मत देखने लगना। परफेक्ट फील गुड, पैसा वसूल, बीएमकेजे वाली फीलिंग आएगी आपको ये मूवी देखकर। और फैक्ट्स के साथ Fiction और पॉलिटिक्स को ऐसे मिलाया गया है जैसे आपका दूध वाला पानी में दूध मिलाता है। समझाता हूं कैसे। फर्स्ट द गुड पॉइंट्स, और इसीलिए आपको ये मूवी डिसअपॉइंट नहीं करेगी थिएटर में, पैसा तो आपका वसूल हो जाएगा। एक जमाना था जब हॉल में लोग सोने चले जाते थे, सेकंड हाफ पे उठ के चले जाते थे। article 370 में 5 मिनट भी आप सीट से नहीं हिलोगे। सुसु ब्रेक आया था, मैं दौड़ के गया, भाग के वापस आया। तो edge of the seat movie है ये। Uri के मेकर्स ने पिक्चर बनाई है तो आप टेकन फॉर ग्रांटेड कर लो कि एक्शन सीक्वेंसेस टॉप नॉच होंगी। मिलिटेंट्स के साथ जो इनकाउंटर दिखाया गया है बहुत ही रियल लाइफ है, ऐसा लग रहा है कि लाइव एम्यूनिशन का इस्तेमाल किया हो। मूवी की शुरुआत होती है बुरहान वानी के इनकाउंटर के साथ इन 2016, जो कि poster boy of the Hizbul Mujahideen था Kashmir में। मूवी का क्लाइमैक्स होता है 2019 में with the abrogation of article 370। 4 साल का टाइमलाइन को पैक कर दिया गया है 2 आवर्स 40 मिनट्स में। तो आप समझ सकते हो कि कितना पेसी मूवी है। Full points there.
कई जगह जैसे बुरहान के इनकाउंटर के बाद स्टोन पेल्टिंग, उसकी रियल फुटेज का इस्तेमाल किया गया है। बहुत डीप रिसर्च के बाद ये पिक्चर बनाई गई है, जो कि बॉलीवुड में हमेशा एक हिस्टोरिकल वीक पॉइंट रहा है। कौन रिसर्च स्क्रिप्टिंग करता है? वहां भी फुल पॉइंट्स, कास्टिंग के लिए भी फुल मार्क्स। दिव्या सेठ को आप देखोगे तो आपको लगेगा अरे ये तो महबूबा मुफ्ती खुद ही पिक्चर में एक्टिंग कर रही है। अरुण गोविल का गेटअप जो है, जो मेकअप जो है, वो प्रधानमंत्री के इतने करीबन आता है, नियर परफेक्ट है। पहले अरुण गोविल जी भगवान श्री राम का रोल प्ले करते थे और अब मोदी जी का। आह, इसे कहते हैं संयोग। मूवी को प्लस पॉइंट इस बात पर भी मिलते हैं कि वो back channel talks, negotiations, give and take की दुनिया में झांकने की कोशिश करता है। वो दुनिया जहां छोटा टेररिस्ट सरकार का दोस्त होता है बड़े टेररिस्ट को रोकने के लिए, जहां कॉन्फ्लिक्ट जज्बात और जिहाद से ज्यादा पैसों का खेल चलता है, जहां सालों से लालची नेताओं ने Kashmir को अंदर से खोखला किया है, अपनी जेबें भरी हैं। इस सब के खिलाफ लड़ने की कोशिश करती है जूनी हक्सर, played brilliantly by yami gautam, जो एक इंटेलिजेंस ऑपरेटिव है जिनके पिता को jammu and kashmir बैंक में स्कैम को एक्सपोज करने के लिए, अ, सुसाइड मार दिया जाता है। मजे की बात है कि यह स्कैम जो है यह असली में हुआ था और अब्दुल्ला के खिलाफ प्रोब भी हुआ था। इस रियल लाइफ स्कैम को भी मूवी के स्टोरी लाइन में इंटीग्रेट किया गया है। शायद ये यामी के करियर में सबसे पावर पैक्ड परफॉर्मेंस रहा है उनका। लेकिन डायरेक्टर आदित्य सुहास और प्रोड्यूसर aditya dhar को थैंक्स इस बात का कि इसे कुछ और बॉलीवुड मूवीज की तरह pure us versus them, Hindu Muslim binary बनाकर नहीं रखा। सबसे आसान तरीका होता, डिमांड भी है ऐसे मूवीज की जनता में, लेकिन नहीं किया गया। फोकस रखा गया टेररिज्म पर, पाकिस्तान पर, स्टोन पेल्टिंग पर, article 370 पर। इनफैक्ट जूनीज राइट हैंड मैन, उसका जो मोस्ट ट्रस्टेड एलाय होता है, उसका नाम है वसीम। हम भूल जाते हैं कि Kashmir मिलिटेंसी में जो इतनी हजारों मौतें हुई हैं इतने सालों में, उनमें मुसलमान ही मोस्टली मारे गए हैं। पाकिस्तान इस लड़ाई में, इस इंसर्जेंसी में धर्म को बस एक जरिया बनाता है, मकसद तो कुछ और है। तो मूवी फेल फिर कहां होती है? शुरुआत में मैंने बोला था ये एक फील गुड मूवी है, है ना? अब फील गुड मूवी सच्ची मूवी कहां से हो गई? ये, ये, ये आपको किसने बताया ये बात है? केरला स्टोरी में लोगों को अच्छा सा सी बनाया गया, true story, true story about ISIS का रिक्रूटमेंट बोलकर खूब सारा पैसा 300 करोड़ से ज्यादा छापा गया। फिर, अ, मामला सुप्रीम कोर्ट तक पहुंचा। सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि इसमें फिक्शनल वाला डिस्क्लेमर लगाओ सबसे पहले मूवी में, लेकिन तब तक तो पैसे कमा ही लिए थे। नाउ 40,000 औरतें तो गायब नहीं हुई थी, कोई रिक्रूटमेंट रिंग तो नहीं मिला था, लेकिन लोगों ने उसी को आज सच मान लिया है।
Article 370 के निर्माता शुरू से ही स्मार्ट हैं। मूवी के शुरुआत में मैंने इतना लंबा डिस्क्लेमर कभी नहीं देखा है, 2-3 मिनट तक आपको इंग्लिश में हिंदी में डिस्क्लेमर मिलेगा that this is a work of fiction based on the abrogation of article 370। इसका मतलब यह है कि मूवी को पूरी तरीके से सच मत मानिएगा। और अगर सच्ची कॉम्प्लिकेटेड हिस्ट्री जाननी होगी तो मेरे ख्याल से आपको यह तो समझना होगा कि पिक्चर से आपको पूरी हिस्ट्री नहीं मिलेगी। अगर आपको article 370 की हिस्ट्री, Kashmir की कॉम्प्लिकेटेड हिस्ट्री समझनी है तो या तो हमारे कुछ पुराने एपिसोड्स देख लो, या तो Kukufm में, अ, अ, सुन लो, पढ़ नहीं, सुन लो ऑडियो बुक्स के माध्यम से द हिस्ट्री ऑफ article 370 क्यों किया गया था, बैकग्राउंड क्या था, डिटेल्स क्या थे, इंपैक्ट क्या है। और अगर 370 नहीं, Kukufm पर आपको geopolitics, knowledge based books, biographies, बहुत कुछ सुनने को मिलता है, बहुत कुछ लर्न करने को मिलता है, जो कि आपको सोशल मीडिया में गलत इंफॉर्मेशन मिलता है, उससे बचने की कोशिश करिए। मैं खुद ही आजकल स्ट्रेस मैनेजमेंट की किताबें पढ़ रहा हूं, वो <clears throat> एडिटर को हैंडल करना होता है ना, तो उसके लिए स्ट्रेस मैनेजमेंट की मैं किताबें, बिजनेस मैनेजमेंट की किताबें पढ़ने की कोशिश, अरे एडिटर रिलैक्स, हाँ, ये कोशिश कर रहा हूं। आप भी और एडिटर भी Kukufm पर 10,000 टाइटल्स एक्सेस कर सकते हैं एंड 50% ऑफ आपको मिलता है Kukufm के 1st मंथ ऑफ subscription में। इसका मतलब instead of 99 rupees first month only for 49 rupees और अनलॉक करिए 10,000 से ज्यादा ऑडियो टाइटल्स। लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दिया हुआ है। एनीवेज, तो मूवी का सबसे बड़ा वीक स्पॉट क्या है? Aditya Dhar, director of Uri the surgical strike और article 370 के प्रोड्यूसर, खुद ही कहते हैं कि Uri एक वॉर मूवी थी और article 370 एक पॉलिटिकल मूवी है। वो कहते हैं प्रोपेगेंडा नहीं है, पॉलिटिकल मूवी है। चलो ठीक है, मान तो लिया ना, क्योंकि ये जो पॉलिटिक्स है ये साफ पूरी पिक्चर में झलकती है। प्रोपेगेंडा है या नहीं है ये आप ही डिसाइड कर लेना, मैं आपके ऊपर कोई डिसीजन थोपूँगा नहीं। Kashmir इंडिया का हिस्सा पहले से क्यों नहीं बना, संकोच क्यों किया? नेहरू की गलती। Kashmir आज स्विट्जरलैंड क्यों नहीं बना हुआ है? कांग्रेस की गलती। Uri और 370 के मामले में पीएमओ बुलेट ट्रेन की रफ्तार से काम करती है, एफिशिएंसी से काम करती है। ये इकोनॉमी, जॉब्स को लेकर भी इतनी तेजी से काम करती है तो देश का भला हो जाता। ह्यूमन राइट्स तो बस लिबरल्स का बहाना है विकास को रोकने के लिए, और बैक चैनल से आज तक कुछ घंटा नहीं हुआ है, सिर्फ ब्रूट फोर्स से, मैंने वही बुलडोजर से ही सब कुछ होता है, ब्रूट फोर्स से काम चलता है। jammu and kashmir में तो कम से कम यह दिख रहा है, stone pelting down, militancy down. लेकिन मूवी हमें यह समझा नहीं पाता है कि सिर्फ article 370 के एब्रोगेशन से सिक्योरिटी सिचुएशन कैसे इंप्रूव हो गई, क्योंकि सिक्योरिटी तो पहले से ही हमारे हाथ में थी और article 370 तो धीरे-धीरे ओवर द ईयर्स सिर्फ एक कागज का टुकड़ा ही रह गया था, जिससे लॉ कम, इमोशन ज्यादा अटैच थे। 370 हटाकर पाकिस्तान को एक क्लियर पॉलिटिकल मैसेज दिया गया है, सेपरेटिस्ट को एक क्लियर पॉलिटिकल मैसेज दिया गया है। लेकिन मूवी ये नहीं दिखा पाता है कि सालों से लाखों सिक्योरिटी फोर्सेस जो अब jammu and kashmir में तैनात हैं, उनकी वजह से ये जो शांति है इनके हटने के बाद क्या होगा? मूवी की सबसे बड़ी गलती है कि यह जानबूझकर एक पॉपुलिस्ट चाल खेलती है कि Kashmir के विकास को 370 से जोड़ दो। जैसे ही 370 जाती वहीं Kashmir में बदलाव आ जाता, हवा चलने लगती। नक्सल डोमिनेटेड दांतेवाड़ा एरिया में एक ऑपरेशंस कमांडर ने मुझे एक बहुत इंटरेस्टिंग चीज बताई थी बहुत साल पहले कि नक्सल्स को तो सिक्योरिटी फोर्सेस दो मिनट में हटा दे, लेकिन फिर नेता लोग डेवलपमेंट नहीं ला पाते हैं, फिर से करप्शन होता है, नक्सल्स फिर से वापस आ जाते हैं उन एरियाज में जहां वो ऑलरेडी क्लियर आउट हो चुके हैं। अब Kashmir में सिक्योरिटी फोर्सेस ने तो अपना काम कर दिया है, इंटरवेल की बाकी बाद क्या होगा वो स्टोरी अभी बाकी है। मूवी इस बात पर फोकस नहीं करती है। article 370 हटने के इतने साल बाद भी आज तक jammu and kashmir लद्दाख में स्टेटहुड वापस नहीं दी गई है। क्यों? article 370 के हटने के इतने साल बाद भी आर्मी फोर्सेस इतनी बड़ी तादाद पर वहां क्यों मौजूद है? article 370 हटने के बाद भी इन्वेस्टमेंट हजारों करोड़ों की बातें होती हैं, नाम पर आता ज्यादा कुछ नहीं है। article 370 हटने के इतने साल बाद भी कड़कती सर्दी में लद्दाख की जनता सड़कों पर क्यों आई है स्टेटहुड डिमांड करने के लिए? एक और बड़ी फेलियर, हर दूसरी पिक्चर में पुलवामा में 40 सीआरपीएफ जवान शहीद किए जाते हैं। अब हाल ही में फाइटर में देखा, अब ऑपरेशन वैलेंटाइन में देख रहे हैं और article 370 में। ठीक है, लोगों के सेंटिमेंट्स हैं, आप उन्हें बार-बार एक्सप्लॉइट कर रहे हो, लेकिन कभी गलती से यह सवाल भी पूछ लिया करो कि आरडीएक्स आया कैसे, कौन लाया, इतनी इंटेलिजेंस वार्निंग्स थी जिनको इग्नोर किया गया, उसकी जिम्मेदारी कौन लेगा, और इस ओवरऑल पुलवामा में जो हुआ उसकी हमारे देश में किसने मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी ली है, और हमारे ही फोर्सेस में कौन मोल था, क्या हमने ये बात बाहर की है? एक छोटी सी बात और कहूंगा लास्ट में, आप शायद नोटिस भी ना करो, और मैं खूत नहीं निकाल रहा हूं पिक्चर में, लेकिन मूवी में एक सीन आता है जब एक आईएसआई एजेंट को स्टोन पेल्टर्स रोकने की कोशिश करते हैं, जब उसे गिरफ्तार करके ले जाया जाता है, फोर्सेस के पास बैकअप नहीं होता है, तो वो क्या करते हैं, उस बंदे को गाड़ी के बोनट पर बांध देते हैं। आई स्टोन पेल्टर्स बिल्कुल शांत, उन्हीं की भाषा में उनको समझा दिया। ये ह्यूमन शील्ड वाली घटना 2017 में सच में घटी थी, और उस समय देश भर में लोगों को यह बुलडोजर जस्टिस बहुत पसंद आया था। हुआ यूं था कि मेजर गोगोई एक कश्मीरी फारूक दार को ह्यूमन शील्ड उन्होंने बनाया, एलेजेडली स्टोन पेल्टर से बचने के लिए। जनता ने कहा वाह, जनता ने तो गोगोई को हीरो बना दिया। बाद में इन्वेस्टिगेशन पे पता चला कि मेजर गोगोई ने दार को 5 घंटे के लिए जीप पर बांधकर 17 विलेजेस करीबन 30 किलोमीटर क्रॉस किया था। ये 30 किलोमीटर तक कौन से स्टोन पेल्टर होते हैं भाई? Indian army one of the most disciplined armies in the world है, उसकी एक वजह है।
एक रिस्पेक्ट है, एक तरीका होता है, सलीका होता है काम करने का हमारे फोर्सेस का। तो ये एक अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट था। और होता भी यही है कि जब आप चेक नहीं करते हो ना ऐसे लोगों को, बाद में एक 18 साल की लड़की के साथ गोगोई को श्रीनगर के एक होटल में पकड़ा जाता है while he was on duty. और भी इंटरेस्टिंग डिटेल्स हैं, खैर उनके अगेंस्ट कोर्ट मार्शल फिर होता है। ऐसे इंसिडेंट्स को फिल्म मेकर ने जानबूझकर ग्लोरीफाई किया है। जब उसे कह लीजिए पॉपुलिस्ट कार्ड खेलना था, पॉपुलिस्ट कार्ड कूट कूट कर खेला गया है इस पिक्चर में। सरकार की दृढ़ता दिखाई गई है, कांग्रेस का निकम्मापन दिखाया गया है, पाकिस्तान की पिटाई दिखाई गई है और Kashmir में रिटर्न ऑफ नॉर्मलसी, खुशहाली, बहाली और शांति दिखाई गई है। ये सब पॉपुलिज्म आपको मिलेगा, बस एक सवाल का जवाब आपको नहीं मिलेगा कि इतना सब कुछ होने के बाद, नॉर्मलसी आने के बाद एक आम कश्मीरी नागरिक क्या सोचता है, क्या उसका हृदय परिवर्तन हुआ है या नहीं? आर्मी के खिलाफ अभी भी टॉर्चर केसेस क्यों सामने आ रहे हैं? लोकल यूथ हथियार क्यों उठा रहे हैं? पाकिस्तान से टेररिस्ट भेजने की जरूरत नहीं पड़ रही है। इन सब सवालों का थोड़ा सा जवाब सितंबर 2024 तक मिलेगा, जब jammu and kashmir में इलेक्शन सरकार को करवाने पड़ेंगे as per the directions of the Supreme Court. तब article 370 का जो दूसरा साइड है, Kashmir का साइड है, तब शायद ये हमें पता चलेगा। लेकिन तब तक article 370 के 370 करोड़ तो पक्के हैं, आप समझ लीजिए बॉक्स ऑफिस पर। बस एक कंडीशन है कि ये मूवी ना चले और इसमें मूवी अपने आप की कोई गलती ना हो, कि लोगों के अंदर ही ये समझ में आ जाए, ये फॉर्मूला जो है उनको समझ में आ जाए और वो परेशान हो जाए कि बस हो चुका यार ये इंडिया वर्सेस पाकिस्तान, मोदी सरकार की जय जय और हमारा सरकार सबको घुस के मारता है। फाइटर के साथ रिसेंटली ऐसा हुआ, 250 करोड़ की मूवी 350 करोड़ बनाते बनाते थक गई, जबकि एक्सपेक्टेशंस बहुत ज्यादा था इस पिक्चर में। मूवी में सब कुछ था, फाइटर जेट था, ऋतिक था, दीपिका, पाकिस्तान, क्या नहीं था। तो क्या लोग इलेक्शन से ठीक पहले मीनिंगफुल सिनेमा डिमांड करेंगे? हमारे देश में क्या चल रहा है उसके बारे में बात करना चाहेंगे? काश ऐसा होता, उम्मीद कम ही है। आपको कैसी लगी article 370? अगर देखी हो तो कमेंट्स में लिखिए, अगर नहीं देखेंगे वो भी कमेंट्स में लिखिए। और thanks to Kukufm for making this episode possible. Kukufm पर जाइए, थोड़ा सा और पढ़िए, समझिए हमारे देश की हिस्ट्री। ऑडियो पढ़िए नहीं, सुनिए और समझिए हमारे देश की history. Kukufm first month of subscription only for 49 rupees, 10,000 audio titles आप अनलॉक कर सकते हो। कोड इस्तेमाल करिएगा DB50, Deshbhakt 50 के लिए DB50, link नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे। Many thanks for watching.